हालिया खत्म होने वाले वर्ल्ड कप में virat kohli ने 11 मैचेस खेले, 6 फिफ्टी, 3 सेंचुरीज। babar azam ने 9 मैचेस खेले, महज 4 फिफ्टी, कोई सौ नहीं। उसके बाद दोनों ने कोई वनडे मैच नहीं खेला, तो फिर babar azam नंबर 1 क्यों है, virat kohli क्यों नहीं? ये सबसे बड़ा सवाल है जो पाकिस्तान और इंडिया के अंदर क्रिकेट शायकीन बल्कि क्रिकेटर्स भी अपने व्लॉग के अंदर बहुत डिस्कस कर रहे हैं। और इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि दरअसल ये ranking का सिस्टम कैसे है जो आईसीसी ने किया, क्योंकि हमेशा ये इल्जाम आता रहा है कि इंडियन क्रिकेटर्स को आईसीसी जो है वो प्रमोट करती है, मगर इस बार ऐसा आ रहा है, पाकिस्तान के अंदर से भी ऐसी आवाजें उठ रही हैं कि babar azam की ranking नंबर 1 कैसे बनती है, जबकि अच्छा फॉर्म में तो virat kohli खेले और वर्ल्ड कप में खेले, लगातार 11 मैचेस खेले। सिर्फ 2 मैचेस पूरे वर्ल्ड कप में ऐसे थे जिसमें virat kohli ने 50 नहीं की, बाकी हर मैच में 50 या 100 किया। लेकिन babar azam नंबर 1 है, virat kohli क्यों नहीं? ये वो सवाल है। ये वो सवाल है जब एशिया कप के दौरान हम श्रीलंका में थे तो तब भी उठा था, जब सिराज, मोहम्मद सिराज जो इंडियन बॉलर हैं, उनकी ranking हारिस रऊफ से ऊपर आई थी, जबकि विकेटें हारिस रऊफ की ज्यादा थी जो करंट चल रही थी उसमें। उस वक्त भी मैंने एक व्लॉग किया था, paktv.tv पे मौजूद है। तो अब रीजन क्या है उसके ऊपर मैं आना चाह रहा हूँ और काफी ब्रीफली मैं आपको डिस्क्राइब करूंगा जो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आईसीसी का बेसिकली ये ranking सिस्टम कैसे होता है, जिसकी वजह से ये सब जो चल रहा है ना। बल्कि मैं सलमान बट साहब का व्लॉग में बड़े शौक से देखता हूँ, टेक्निकली बड़ा अच्छा बोलते हैं, मगर उन्होंने भी व्लॉग किया और ये बोल रहे थे समझ नहीं आ रही कि आईसीसी ने ये क्या किया है। तो इसका आंसर एक्चुअल में बेसिकली ranking सिस्टम बनती कैसे है। ranking सिस्टम पहले आप एक बार समझ लें कि कोई ह्यूमन सिस्टम नहीं है कि कोई लोग बैठ के उसको बनाते हो, वो एक कंप्यूटराइज जैसे ऐप है या कोई सिस्टम है कंप्यूटराइज्ड है, उसके अंदर मेंशन किया जाता है और वो पिछली जो करंट फॉर्म है उसको देख के नहीं होता, जब से क्रिकेटर खेल रहा होता है उसकी एंट्री उस वक्त से हो जाती है। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूं, आपको याद होगा सईद अजमल पे बॉलिंग पर बैन लगा, मगर छह माह तक, छह माह तक जब वो खेल भी नहीं रहे थे वो नंबर 1 बॉलर रहे थे, तो कैसे रहे? मतलब एक बंदा जो खेल ही नहीं रहा और छह माह नहीं खेल रहा वो नंबर 1 रहे, कैसे रहे? ये वही एक्चुअल में सिस्टम है। इसमें क्या होता है, जब कोई डेब्यू करता है तब से उसका सिस्टम में एंट्री शुरू हो जाती है और जैसे जैसे वो खेलना शुरू कर देता है उसका ranking के अंदर पॉइंट आना शुरू हो जाते हैं। उसमें क्या क्या चीजें मैटर कर रही होती है, उसमें यह होता है कि आप किस टीम के खिलाफ खेले हैं, किस ग्राउंड के अंदर खेले हैं, उसमें टोटल स्कोर कितना बना, पहली इनिंग में कितना बना, दूसरी इनिंग में कितना बना। इसमें यह मेंशन नहीं होता कि अगर ऑस्ट्रेलिया खेल रही है तो ऑस्ट्रेलिया की वर्ल्ड क्लास टीम खेल रही है या ए टीम खेल रही है, बस ये मेंशन होता है कि ऑस्ट्रेलिया है और ऑस्ट्रेलिया की ranking क्या है वो मैटर कर रही होती है। उसके मुताबिक सब मैथमेटिकली उसके अंदर कंप्यूटर खुद जनरेट कर देता है कि इस मिसाल के तौर पे अगर बांग्लादेश के खिलाफ सौ किया है और आपने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सौ किया है तो उसमें डिफरेंस आएगा, तो वो कंप्यूटर खुद ब खुद पॉइंट ज्यादा ऑस्ट्रेलिया वाले में दे देगा। अगेन वो देखेगा किस पिच पे किया, अगर कोई लो स्कोरिंग मैच है और उसमें कोई सौ कर लेता है तो उसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा है। ये जस्ट मैं आपको एक थोड़ा रफली चीज बता रहा हूँ। अब मैं आपको ये तो बता दिया कि virat kohli के इतने थे और babar azam के इतने, यानी virat kohli ने 11 मैच खेले, babar azam ने सिर्फ 9 मैच खेले। अगेन मैंने इस व्लॉग में दोनों का कंपैरिजन नहीं करा, कंपैरिजन बनता नहीं है, virat kohli ने बहुत ज्यादा अचीव किया है, बट मैं आपको सिस्टम एक्चुअल में बताना चाह रहा हूँ कि ये ranking सिस्टम कैसा है, ये गलत है सही है जो भी है, बट है कैसा मैं वो बता रहा हूँ। बाकी मैं भी ranking को ऐसा जितना मानता नहीं हूँ, क्योंकि ranking में वही प्लेयर बड़ा है जो मतलब जिस तरह रन कर रहा है। जैसे virat kohli ने 2021 में, आपको थोड़ी सी एग्जांपल दे रहा हूँ, सिर्फ 3 मैच खेले हैं, क्योंकि इंडिया टीम उस वक्त एक्सपेरिमेंटल फेज से गुजर रही थी और इक्कीस से लेकर वर्ल्ड कप तक, यानी जब वर्ल्ड कप के ग्यारह मैचेस मैंने बताए हैं, दो हज़ार इक्कीस से लेकर वर्ल्ड कप तक virat kohli ने तीस वनडे मैच खेले हैं, जबकि babar azam ने इकतीस वनडे मैचेस खेले हैं उस सब टाइम पीरियड के अंदर। अब मैं आपको बताता हूँ दो हज़ार इक्कीस में virat kohli का कोई सौ नहीं है। एक छोटी सी मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैं इसलिए ये सब चीजें बता रहा हूँ कि ये पीछे से सिस्टम चलता आ रहा है, ये करंट नहीं चल रहा होता, ये पीछे से चलता आ रहा है। दो हज़ार इक्कीस में उन्होंने तीन मैचेस खेले और सिर्फ दो फिफ्टी हैं, मतलब सिर्फ नहीं है, बहुत अच्छी बात है कि तीन मैच में दो में फिफ्टी है babar azam की, जबकि सॉरी virat kohli की, जबकि babar azam ने दो सौ किए दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। वो ranking सिस्टम उनको खुद ब खुद वहां से ऊपर से, आपको पता है कि लंबे अरसे से वो आ रहे हैं, तो दो हज़ार इक्कीस में उन्होंने दो सौ किए हैं, जबकि virat kohli ने दो फिफ्टी किए हैं, तो इक्कीस वाला ईयर तो babar azam का रहा, ठीक है। उसके बाद वर्ल्ड कप तक दो हज़ार इक्कीस से लेकर वर्ल्ड कप तक babar azam के सात सौ हैं, सेवन सेंचुरीज और बारह फिफ्टीज हैं, जिसके अंदर एक एक कंसेक्यूटिव यानी हैट्रिक भी है सौ की। ये babar azam की मैं बात कर रहा हूँ, दो हज़ार इक्कीस से लेकर वर्ल्ड कप तक की मैं बात बता रहा हूँ। इकतीस मैचेस में सात सौ हैं और उनकी बारह फिफ्टीज हैं, जबकि इसी टाइम पीरियड के अंदर वर्ल्ड कप से पहले और दो हज़ार इक्कीस से लेकर virat kohli के चार सौ हैं। तो ये डिफरेंस है, उनके सात सौ हैं, इनके चार सौ हैं। उसके बाद वर्ल्ड कप के बाद babar azam, वर्ल्ड कप जब शुरू हुआ तो babar azam का बल्ला उतना रन नहीं उगला, मगर virat kohli का उगला। मगर ये सिर्फ वर्ल्ड कप की परफॉर्मेंस को लेके नहीं होता, अगरचे वो स्कोर भी मैटर करते हैं और उसमें भी babar azam ने चार फिफ्टी तो की है, यानी कि बुरी फॉर्म नहीं। उनकी बुरी फॉर्म इसलिए होती है जब वो सौ नहीं करे तो कहा जाता है बुरी फॉर्म है, क्योंकि आखिरी सौ किसी भी फॉर्मेट का उनका नेपाल के खिलाफ है जो एशिया कप में उन्होंने किया था। मगर वो वो सौ है, जाहिर है सौ है, बट अगेन उसकी उतनी मार्किंग नहीं है जितनी दूसरी टीमों की होती है। और एक और खास बात, virat kohli ने वर्ल्ड कप से पहले वर्ल्ड कप से पहले जितने मैचेस जो उन्होंने तीस खेले हैं उसमें उनके सिर्फ सिक्स मैचेस हैं जो आउटसाइड एशिया हैं, बाकी सब उन्होंने इंडिया में या श्रीलंका के अंदर खेले हैं। तो ये एक मेन चीज। और जबकि babar azam के नाइन मैचेस हैं जो आउटसाइड एशिया हैं। ये मैं वेन्यू आपको इसलिए बता रहा हूँ कि वेन्यू डज मैटर, कि वो होम ग्राउंड में खेल रहे हैं या बाहर खेल रहे हैं। बाकी टीम लिखी जाती है, जैसे babar azam ने जो सेंचुरी की हैट्रिक की उसमें दो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ थी, अगरचे वो ए टीम ऑस्ट्रेलिया की आई थी, मगर फॉर्मेट में लिखा जाता है कि ऑस्ट्रेलिया, तो उसके ranking में थोड़ा फर्क पड़ता है, पॉइंट्स ज्यादा भर जाते हैं। तो दरअसल कहने का मतलब ये है कि ranking सिस्टम जो आईसीसी का है ये करंट फॉर्म में या उसी साल को लेके नहीं हो रहा होता, जब से प्लेयर खेल रहा है, जब से डेब्यू किया है तब से वो जनरेट हो रहा होता है। और यही वजह है कि कोई प्लेयर छह छह माह नहीं भी खेल रहा होता तब भी वो आईसीसी ranking में होता है। तो ये हाँ, जब कोई क्रिकेटर रिटायर्ड हो जाता है तो उसको ranking सिस्टम से हटा दिया जाता है, सिर्फ एक इस शर्त के ऊपर। अदरवाइज किसी पे बैन हो जाए, कोई जैसे एक्शन बैन हुआ, मैंने सईद अजमल की आपको पहले एग्जांपल दी है, तो वो ranking सिस्टम से नहीं हटेगा। सईद अजमल छह माह लग, लगभग मैं रफली बता रहा हूँ कि वो मैच नहीं खेले थे तब भी नंबर वन बॉलर रहे थे, हालांकि वो मैच नहीं खेल रहे हैं। तो बेसिकली आईसीसी का ranking सिस्टम ये है। बाकी जाहिर है बहुत से लोग इस चीज पे आते हैं कि ranking सिस्टम ये गलत है, इससे इससे डिटरमिन नहीं होता कि ये प्लेयर वाकई नंबर वन है या नहीं, क्योंकि वर्ल्ड कप के अंदर देखें जिसने अच्छा परफॉर्म किया, जो मेगा इवेंट में बड़े मंच में अच्छा खेले है, तो ऑफकोर्स वही बड़ा प्लेयर होता है। तो अगेन किसी की बुरी फॉर्म भी हो सकती है। तो ये है दोस्तों, और आपको क्या लगता है कि ranking सिस्टम आईसीसी का ठीक है या इसको ठीक करने की जरूरत है, या जस्ट एक एंटरटेनिंग और फैंस को एंगेज करने का एक जरिया है? जो भी आपकी राय कमेंट की सूरत में जरूर आएगा। मैं तो सब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।